Hello SPS astrology lovers, this is Shankar Pratap Singh and you are watching SPS astrology. दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं आपकी second marriage के बारे में, यानी दूसरी शादी के बारे में। और मुझे नहीं लगता है कि कोई भी दुनिया में ऐसा पर्सन होगा जो दूसरी शादी करना चाहेगा, लेकिन कुछ कारण ऐसे बनते हैं, कुछ परिस्थितियां ऐसी बनती हैं जिसके चक्कर में आपको second marriage यानी दूसरी शादी करनी पड़ती है। और कारण बहुत से हैं। हो सकता है कि आपका डाइवोर्स हो गया हो, हो सकता है कि जो आपका पहला लाइफ पार्टनर है वो आपको छोड़ के चला गया हो, हो सकता है कि जो फर्स्ट आपका लाइफ पार्टनर है उसको कोई बीमारी हो गई हो और उसके चक्कर में separation हो गया हो, या उनकी डेथ हो गई हो। तो ऐसे बहुत सारे कारण होते हैं जिसके चक्कर में हमें second marriage करनी पड़ती है। और कई बार क्या होता है कि पहली मैरिज हमारी प्रॉपर तरीके से चल रही है और उसके बाद भी हमारा किसी के साथ अफेयर हो जाता है या हमें किसी की नीड महसूस होती है तो हम second marriage कर लेते हैं। तो second marriage अगर हम कर रहे हैं यानी दूसरी शादी कर रहे हैं तो उसका रिजल्ट कैसा होगा? दूसरी शादी हमारी अच्छी जाएगी कि ख़राब जाएगी? सेकंड लाइफ पार्टनर कैसा आएगा? उसके साथ जो हमारा रिलेशन है वो चल पाएगा नहीं चल पाएगा? कहीं ऐसा तो नहीं है कि उसके साथ भी लड़ाई झगड़े होंगे या उसके साथ भी कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स होंगी जो पहली वाली हमारी शादी में हो रही है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके दिमाग में चलते हैं। और ऐसा अक्सर देखा गया है कि जिनकी फर्स्ट मैरिज टूट जाती है तो second marriage को लेके भी वो अंदर से बहुत ज़्यादा फियरफुल होते हैं। तो ऐसा कौन सा योग है जिसके चक्कर में हमारे साथ ऐसा होता है कि हमारी जो second marriage हो रही है वो चल पा रही है कि नहीं चल पा रही है, चलेगी तो क्यों चलेगी, नहीं चलेगी तो क्यों नहीं चलेगी, उसके पीछे का प्लेंट्री रीज़न क्या है। तो second marriage की अगर हम बात करते हैं तो second marriage के लिए आपको देखना होगा अपने birthchart के सेकंड हाउस को। सेवेंथ हाउस आपकी फर्स्ट मैरिज, सेवेंथ हाउस से एट्थ वे आपकी second marriage. तो second marriage के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो second marriage के लिए आपको सेकंड हाउस के लॉर्ड को देखना होगा कि सेकंड हाउस के लॉर्ड की प्लेसमेंट कैसी है। सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर अपने ओन साइन में है, अपने एग्जल्टेशन में है, केंद्र भाव में है, त्रिकोण भाव में है, इलेवेंथ हाउस में है, नाइन्थ हाउस में है, फिफ्थ हाउस में है, थर्ड हाउस में है, तो आपकी जो second marriage है वो अच्छे तरीके से चल सकती है। यानी जो आपका सेकंड लाइफ पार्टनर होगा उसके साथ जो आपका रिलेशन होगा वो बहुत अच्छे तरीके से चलेगा।
सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर इलेवेंथ हाउस में प्लेस्ड होता है तो second marriage के बाद आपको काफी गेन होता है। सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर फोर्थ हाउस में प्लेस्ड होता है तो second marriage के बाद आपकी जो प्रॉस्पेरिटी है वो बढ़ती है। सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर थर्ड हाउस में आता है तो second marriage के बाद आप बहुत ही स्किलफुल पर्सन होते हैं और आपकी अर्निंग होती है। सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर फिफ्थ हाउस में आता है तो आप शादी के बाद बहुत ज़्यादा लकी हो जाते हैं और उससे आपका जो सुख है वो भी बढ़ता है। सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर सेवेंथ हाउस में होता है तो second marriage के बाद आपकी जो सामाजिक स्थिति है वो भी सुधरती है, यानी लोगों के साथ जो आपका रिलेशन है वो ठीक होता है। सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर नाइन्थ हाउस में आता है तो शादी के बाद आप बहुत ज़्यादा भाग्यशाली होते हैं। सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर टेंथ हाउस में आता है तो second marriage के बाद आपकी सोशल विजिबिलिटी बढ़ती है और आपके कैरियर में भी आपको तरक्की मिलती है। सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर फर्स्ट हाउस में आता है तो second marriage के बाद आपकी जो पब्लिक विजिबिलिटी है, यानी आपका जो नाम है, पहचान है, फेम है, वो सारा कुछ बढ़ता है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि सेकंड हाउस के लॉर्ड की प्लेसमेंट अगर अच्छी है और राहु शनि केतु से सेकंड हाउस का लॉर्ड बचा हुआ है, या सेकंड हाउस में अगर केतु या सैटर्न का एस्पेक्ट पड़ता है या केतु या सैटर्न की प्लेसमेंट होती है सेकंड हाउस के लॉर्ड के साथ, तब थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन सेकंड हाउस के लॉर्ड की पोजीशन अगर बहुत अच्छी है, सेकंड सेकंड हाउस में ही अगर उसकी प्लेसमेंट है, यानी अपने ऑन साइन में है या अपने एक्जल्टेशन में है, केंद्र भाव में है, त्रिकोण भाव में है, तो second marriage के बाद आपको काफी गेन होता है। अब second marriage के बाद second marriage के बाद आपको लॉस क्यों होता है, यानी second marriage भी आपकी क्यों नहीं चल पाती है, उसके पीछे का रीजन क्या है? उसके पीछे का रीजन यह है कि सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर कंबस्ट हो जाए, यानी अस्त हो जाए, सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर अपने डेबिलिटेशन में हो, सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर कंबस्ट हो गया है या अपने डेबिलिटेशन में चला गया है, या सिक्स्थ हाउस में, एट्थ हाउस में या ट्वेल्थ हाउस में इसकी प्लेसमेंट होती है, तब second marriage के बाद भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है, यानी हो सकता है कि जो आपकी second marriage है वो ना चले। और सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर केतु के साथ सिक्स्थ हाउस में होता है तो second marriage होने के बाद भी आपका डाइवोर्स होता है। सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर सिक्स्थ हाउस में, एट्थ हाउस में या ट्वेल्थ हाउस में हो और केतु के साथ प्लेस्ड हो या सैटर्न के साथ प्लेस्ड हो या उसके ऊपर सैटर्न या केतु का एस्पेक्ट पड़ जाए, तो second marriage जो आपकी है वो प्रॉपर तरीके से नहीं चल पाती है। और सेकंड हाउस के ऊपर अगर केतु या सैटर्न का एस्पेक्ट पड़ता है तब भी आपकी second marriage नहीं चल पाती है। लेकिन अगर राहु की प्लेसमेंट सेकंड हाउस में होती है तो second marriage के बाद आपको काफी गेन होता है, लेकिन उसके लिए सेकंड हाउस के लॉर्ड की प्लेसमेंट को भी देखना होगा, because Rahu क्या है, आपकी डिजायर, और सेकंड हाउस में अगर राहु बैठा है तो आपको मन होगा कि मैं second marriage कर लेता हूं, यानी दूसरा विवाह कर लेता हूँ, दूसरी शादी कर लेता हूँ, मुझे इससे काफ़ी गेन होगा। लेकिन गेन आपको तभी होगा जब आपके सेकंड हाउस का लॉर्ड आपको सपोर्ट करे, यानी सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर अपने ऑन साइन में हो, अपने एक्सल्टेशन में हो, केंद्र भाव में हो, त्रिकोण भाव में हो, तभी आपको बेनिफिट मिलेगा। लेकिन सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर कंबस्ट हो जाता है या सिक्स्थ हाउस में, एट्थ हाउस में, ट्वेल्थ हाउस में होता है, केतु या सैटर्न के साथ होता है या केतु या सैटर्न का उसके ऊपर एस्पेक्ट पड़ता है, तब आपको second marriage के बाद भी लॉस हो सकता है। लेकिन सेकंड हाउस का लॉर्ड अगर अपनी अच्छी पोजीशन में है और राहु की प्लेसमेंट अगर सेकंड हाउस में है या राहु का एस्पेक्ट अगर सेकंड हाउस में पड़ रहा है या सैटर्न का एस्पेक्ट अगर सेकंड हाउस में पड़ रहा है, लेकिन सेकंड हाउस के लॉर्ड की प्लेसमेंट बहुत अच्छी है, तो second marriage के बाद भी आपको काफ़ी गेन होता है और आपकी जो मैरिज है वो प्रॉपर तरीके से चल पाती है। सो गाइज, अगर आपके birthchart में भी कोई ऐसा योग बनता है और उस योग के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें और पर्सनली हमसे मिलना चाहें तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू हमसे बात भी कर सकते हैं, हमसे मिल भी सकते हैं और हमारे साथ चाय और कॉफ़ी पी भी सकते हैं। So guys, take care, love you all and good bye.